उत्तर प्रदेश का एक बड़ा नाम ऐसा नाम जिसको लेकर दश्कों तक तरीके तरीके की बाते की गई बात बाहुबली की हो या राजनिती में रसूख रखने की रहुराज प्रताप सिंग उर्फ राजा भहिया का नाम सुर्खियों में ही रहा लेकिन आज कल राजा भहिया अपनी पारिवारिक कलहों की वज़े से सुर्खियों में बने हुए हैं कारण है पत्नी भानवी सिंग से तला का मामला राजा भहिया के बारे में तो कई कहानिया फीमस हैं लेकिन उनकी पत्नी भानवी सिंग के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं चलिए आपको बताते हैं कि कौन है भानवी सिंग भानवी सिंग का तालुक बस्ती राज घराने से है भानवी सिंग का जन 10 जुलाई 1974 में बस्ती राज घराने में हुआ था वे बस्ती की राजा के छोटे बेटे कुवर रवी प्रताप सिंग की बेटी हैं कुवर रवी प्रताप सिंग की चार बेटिया हैं जिन में भानवी तीसरे नमबर की हैं भानवी सिंग की शुरुआती पढ़ाई बस्ती में ही हुई थी उन्होंने अपनी आठवी तक की पढ़ाई बस्ती के सेंट जोजेब स्कूल में पूरी की उसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए भानवी सिंग अपनी मा मंजुल सिंग के साथ लखनों चली आई भानवी सिंग की शादी प्रतापगड के राजपूत भदरी रियासत के राजा ओधर प्रताप सिंग के बेटे कुएर रगुराज प्रताप सिंग और राज़ा भहिया से 1995 में हुई थी राजा भहिया और भानवी सिंग के दो बेटे हैं जिनका नाम शिवराज और ब्रजराज है और दो बेटिया हैं जिनका नाम रागभी और ब्रजिश्वरी है पिछले कुछ सालों से भानवी और राजा भहिया अलग रह रहे हैं शादी के इतने सालों तक परिवार में क्या कुछ चल रहा था ये आम लोग नहीं जानते थे लेकिन फिर ख़बर आई कि राजा भाईया और भानवी सिंग तलाक लेने का मूड बना चुकी हैं। इस कहानी में एक और एंगल निकल कर सामने आ रहा है और वो एंगल है प्रॉपटी का। चार के आरोप लगे थी। जानकारी के मुताबिक इस विवाद में राजा भाईया ने भाई अक्षे प्रतात सिंग का ही साथ दिया था। ये मामला साकेत कोर्ट पहुँच गया। तब राजा भाईया ने पतनी भानवी पर घर में जगला और कलह करने का आरोप लगाया। बीडर पॉट यूपी तक!